नमस्कार, आप देख रहे हैं FilmiBeat और मैं हूं आपके साथ रेणु माथुर। Rhea Chakraborty के घर सुरक्षा देने पहुंची मुंबई पुलिस, जमकर हुआ हाई वोल्टेज ड्रामा। जी हां दोस्तों, Rhea Chakraborty के रिक्वेस्ट करने के बाद मुंबई पुलिस Rhea Chakraborty के घर पहुंची, जहां पर हुआ हाई वोल्टेज ड्रामा। जी हां दोस्तों, Rhea Chakraborty को सुरक्षा देने पहुंचे थे पुलिस अधिकारी। इस दौरान मुंबई पुलिस अधिकारियों ने मीडिया कर्मियों का रास्ता रोका और ठीक-ठाक सवालों का जवाब भी नहीं दिया। Sushant Singh Rajput मामले में सीबीआई, ईडी और नारकोटिक्स ब्यूरो की जांच शुरू हो चुकी है। रिया ड्रग चैट के सामने आने के बाद ईडी ने Rhea Chakraborty के पिता इंद्रजीत चक्रवर्ती को फिर से समन भेजा है। इस बीच रिया के घर पर उस वक्त हाई वोल्टेज ड्रामा शुरू हो गया जब मुंबई पुलिस के दो अधिकारी सुरक्षा के मद्देनजर वहां पहुंचे। अधिकारियों को वहां मौजूद मीडिया कर्मी और लोगों ने घेर लिया, जबकि पुलिसकर्मियों ने मीडिया का रास्ता ब्लॉक कर दिया। इस पूरे मामले की शुरुआत तब हुई जब रिया के पिता इंद्रजीत सांताक्रूज थाने पहुंचे। घर के बाहर मीडिया और लोगों के जमावड़े से परेशान इंद्रजीत जब घर लौट रहे थे तो सोसाइटी की एंट्री पर उनसे मीडिया ने सवाल पूछना शुरू कर दिया। रिया ने इस घटना का एक वीडियो अपने इंस्टाग्राम पर शेयर किया और लिखा कि जिस तरीके के हालात हैं उनके और उनके परिवार को जान का खतरा है। जी हां दोस्तों, Rhea Chakraborty के रिक्वेस्ट करने के बाद मुंबई पुलिस Rhea Chakraborty के घर पहुंची, जिसके बाद ये हाई वोल्टेज ड्रामा देखने को मिला Rhea Chakraborty के घर। वीडियो में आप देख सकते हैं कि किस तरीके से पुलिस ने मीडिया कर्मियों का रास्ता रोका हुआ है और उन्हें अंदर आने से रोका जा रहा है। रिया के इंस्टा पोस्ट के करीब आधे घंटे के बाद मुंबई पुलिस के दो अधिकारी रिया के घर पहुंच गए। वहां मौजूद मीडिया कर्मियों ने उनसे जबरन सवाल पूछना शुरू कर दिया कि वो क्यों आए हैं, तो पुलिस वालों ने इसका सीधा सीधा जवाब नहीं दिया। दो में से एक पुलिसकर्मी रिया के घर के अंदर गया, जबकि दूसरा पुलिसकर्मी ग्रिल लगाकर मीडिया का रास्ता ब्लॉक कर रहा था। Rhea Chakraborty से जुड़ी हर अपडेट के लिए आप देखते रहिए FilmiBeat.